गाइस, आज इस वीडियो में मैं आपको ब्रांच एप्लीकेशन की जो लोन लिमिट है उसे किस तरीके से आप इंक्रीज़ कर सकते हो, किस तरीके से बढ़ा सकते हो। अगर आप ब्रांच से लोन लिया है देन उसकी लिमिट को आप बढ़ाना चाहते हैं तो बड़े ही आसान तरीके से बढ़ा सकते हैं। और इस वीडियो में मैं आपको बढ़ाने का तरीका बताने वाला हूं कि कैसे लोन की जो लिमिट की जो इंक्रीज़ किया जाता है वो किस तरीके से किया जाता है। यहाँ पे सबसे पहले हम जो है ब्रांच एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहते हैं तो वहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट गूगल प्ले स्टोर से भी इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही डाउनलोड करके इंस्टॉल करोगे इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस आएगा। यहाँ से आपने जितने का भी लोन आपने ले रखा है वो यहाँ पे शो कर देगा। मैंने यहाँ पे पाँच सौ रुपये का लोन लिया था डेमो के लिए, मुझे ढाई हज़ार की लिमिट मिली थी, इसलिए मैंने यहाँ पे पाँच सौ रुपये लिए थे। उसके बाद में यहाँ पे मुझे टोटल जो पेमेंट करनी होगी वो पाँच सौ अट्ठारह रुपये यहाँ पे दिया गया है कि आपको पाँच सौ अट्ठारह रुपये की पेमेंट करनी होगी। उसके बाद में यहाँ पे हम जो है लोन लिमिट इंक्रीज़ किस तरीके से किया जाता है, जैसे कि लोन्स वाला ऑप्शन पे हम आएंगे, देन लोन्स वाले ऑप्शन पे आएंगे तो यहाँ पे देखिए हमारी जो पेमेंट ड्यू है वो है बीस जून, यानी कि बीस जून तक हमें इसे पेमेंट करना होगा जो हमने लोन लिया था उसे। जब हम इसे लोन हमने फर्स्ट बार लिया ब्रांच से, इसे हम रीपेमेंट करेंगे, यानी कि मेक पेमेंट करके इसे हम जो है रीपेमेंट करेंगे तो हमारी जो ब्रांच की जो लिमिट है वो यहाँ पे इंक्रीज़ होगी। उसके बाद में लोन लिमिट तब होगी गाइस जब आप टाइम पे रीपेमेंट करोगे। जैसे कि हमारी एक यहाँ पे जो एम आई है, अगर ये मैं टाइम पे पेमेंट करता हूँ तो मुझे और भी ज़्यादा यहाँ पे जो है लोन प्रोवाइड किया जाता है। जैसे कि आपकी एम आई तीन हो सकती है, छः हो सकती है या फिर बारह एम आई हो सकती है। जैसे ही आप टाइमली रीपेमेंट करते जाओगे टाइम टू टाइम, जैसे कि तीन एम आई है तो तीनों टाइम से टाइम आपने पे कर दी है, उसके बाद में फिर आपकी जो लोन लिमिट है वो इंक्रीज़ होती चली जाएगी। लेकिन साथ में अगर वहीं पे अगर आपने पेमेंट को ड्यू रखा या फिर टाइम पे पेमेंट नहीं किया इस एप्लीकेशन से, तो आपको जो है यहाँ पे लोन इंक्रीज़ नहीं होगी, ना ही आपकी लिमिट बढ़ेगी, और तो और यहाँ पे अगली बार आपको लोन भी नहीं दिया जाएगा। और गाइस यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो, अगर मैं होम पे आता हूँ तो यहाँ पे रिसेंटली मैंने जो है बीस मई को मैंने एक लोन लिया था जो यहाँ पे दिखा रहा है। अगर इसकी पेमेंट ये देख सकते हो, अगर मैं लोन पे चलता हूँ इसकी पेमेंट बीस जून को होने वाली है। अगर मैं बीस जून के पहले ही इस पेमेंट को कर देता हूँ तो मेरी जो लोन की जो लिमिट है वो काफ़ी बढ़ जाएगी। साथ में आप टाइम टू टाइम रीपेमेंट करिए और टाइम टू टाइम रीपेमेंट करोगे तो यहाँ पे आपकी लोन की जो लिमिट है वो काफ़ी इंक्रीज़ होगी और आपका जो सिविल स्कोर है वो भी यहाँ पे बढ़ जाएंगे। गाइस यहाँ पे अगर आपके सिविल अच्छे हैं तो ये ऑटोमेटिकली आपको जो है लिमिट बढ़ा देते हैं, आपको लिमिट बढ़ाने की कोई टेंशन नहीं होगी। बस आपको यहाँ पे बस टाइम टू टाइम रिपेमेंट करना है और आपके जो यहाँ पे लोन की जो लिमिट है वो इंक्रीज़ होती चली जाएगी।
वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लेना।